भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे मातरम। वंदे मातरम। वंदे मातरम। वंदे मातरम। वंदे मातरम।
आप सब देख सकते हैं यहाँ पर भारत माता का उद्घोष लग रहा है, वंदे मातरम के लोग उद्घोष लगा रहे हैं। और जैसा कि आप जानते हैं, मेरा नाम मृगेंद्र प्रताप सिंह है और आप देख रहे हैं Expose India. चूंकि पुलवामा आतंकी हमले के बाद भारत ने जो है कार्रवाई किया था पाकिस्तान।
भारतीय सेना जिंदाबाद,
जिंदाबाद जिंदाबाद।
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 आप सब देख सकते हैं भारतीय सेना को लेकर के लोग यहाँ पे जयकारे लगा रहे हैं और लगाए भी क्यों ना, क्योंकि पूरे विश्व में अगर शौर्य की बात करें या पराक्रम की बात करें तो भारतीय सैनिकों को लेकर के पूरा विश्व जानता है कि कितने शौर्यवान हैं और कितने पराक्रमी हैं। और मुद्दा यही है कि पाकिस्तान अपने नापाक हरकतों से कब आ जाएगा। और दूसरा सवाल यह है कि क्या विंग कमान्डर अभिनन्दन को लेकर के पाकिस्तान एक नई राजनीति कर रहा है या डराने की कोशिश कर रहा है भारत को। तमाम सारे लोग हैं और आप देख सकते हैं अभी हम लोग सीपी में हैं और बहुत सारे लोग हैं, सारे लोगों को मौका दिया जाएगा और सारे लोग अपनी बात को रखने का काम करें। क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, सबसे पहले तो आपने एक बात बोला अभिनन्दन को लेके, तो उन्नीस सौ उनचास में एक जिनेवा संधि बनी थी। उस संधि के तहत साफ आदेश है कि अगर कोई सैनिक आपको पाया जाता तो उसके साथ सम्मानपूर्वक आप माना आचरण करेंगे या एक मॉरल दिखाएंगे। तो इसलिए मैं पूरा उम्मीद करता हूं कि पाकिस्तान उसको बहुत जल्द रिलीज कर देंगे, उसको लेके कोई तरह का बात नहीं होगा। क्योंकि अगर मैं आपको बताना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से, अगर पाकिस्तान ऐसा कुछ करेगा तो वो पूरे संसार को दुश्मन बनाएगा, क्योंकि सारा देश जो जिनेवा संधि में एक सौ बहत्तर देश है, तो एक सौ बहत्तर देश को वो दुश्मन नहीं बनाएंगे। लेकिन क्या है कि वो अभी बार्गेनिंग पॉइंट पे है, उसे समझ में नहीं आ रहा है कि इंडियन जो है, इंडियन आर्मी क्या अगला स्टेप उठाएगा। क्योंकि देखिए, कोई भी एक आम आदमी भी अपने दोस्त को बचाने के लिए बहुत कुछ करता है, तो ये तो इंडियन आर्मी की बात है, शौर्य की बात है। और हमारा जो है उसको खदेड़ते हुए वहाँ गए, लेकिन वो जंप कर गए। और देखिए क्या होता है, शहादत लेना और शहादत देना ये सैनिक की क्षमता है। और हमारे भारतीय सेना का जितना भी आप बात करेंगे शौर्य की, मैं कहता हूँ उतना ही कम है, क्योंकि पूरे विश्व को पता है सबसे बड़ी शक्ति जो है चाइना का जो सेना बड़ा है, उसके बाद हमारा इंडिया का। लेकिन विश्व में शौर्य में सबसे बड़ा अगर कोई है तो हमारे भारतीय सैनिक है कि अगर बंदूक हाथ से छूट भी जाए तब भी हमारे सैनिक लड़ते हैं।
एक और बात है, क्योंकि पूरे विश्व में भारत सबसे युवा देश है, सबसे ज्यादा युवा इसी भारत देश में रहते हैं। और क्या सारे युवाओं से मेरा सवाल है, आपको भी अगर मौका मिले बॉर्डर पर जाकर के लड़ने का तो क्या आप तैयार हैं?
बिल्कुल
तैयार है, तैयार है।
क्या तैयार हैं? क्या तैयार हैं?
कहेंगे सही है, तैयार है, तैयार है, तैयार है।
क्या तैयार हैं आप? क्या आप तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं? भारतीय सेना को लेकर के अगर बात होती है, तमाम सारे लोग हैं यहाँ पर दिल्ली में, बहुत सारे यूनिवर्सिटीज यहाँ पर।
भारतीय सेना, भारतीय सेना,
भारत माता की वंदे वंदे
मातरम मातरम वंदे।
वंदे देख सकते हैं आप यहाँ पर किस तरीके का लोगों के अंदर जुनून है, जज्बा है अपने देश को लेकर के।
मातरम।
एक बात बताइए, पाकिस्तान को लेकर के जब सवाल होता है कि आतंकवादियों को जो है एक तरीके से टारगेट किया जा रहा है और आतंकवादियों के ठिकानों को जो है नेस्तनाबूद किया जा रहा है, क्या अब यह समय आ गया है कि पाकिस्तान पर तुरंत अटैक किया जाए, केवल आतंकवादियों पर नहीं?
देखिए, मैं आपको दो शब्दों में समझाने की प्रयास कर रहा हूँ आपके चैनल के माध्यम से। भारत की लड़ाई आतंकवाद के विरुद्ध है, क्योंकि हमारे जो सैनिक शहादत हुए वो आतंकवादी के रास्ते से हुए, कोई डायरेक्ट लड़ाई थी नहीं। भारत जो एक संदेश दे रहा पूरे विश्व को, क्योंकि हमारा भारत जो है ना, आप भारत का शुरू से इतिहास देख लीजिए, अमन प्रस्त भारत हमारा, अमन शांति सुख चैन जो है भारत पूरे विश्व में जाना जाता सत्य अहिंसा, क्योंकि भारत जो है महात्मा गांधी का देश है, लेकिन भारत चंद्रशेखर आजाद का भी देश है, शहीद भगत सिंह का भी देश है, राजगुरु का भी देश है। अगर जरूरत पड़ी, जो आपने सवाल किया हमसे, तो वो भी होंगे, क्योंकि अभी तो plan A, plan B, plan B, plan C, plan D बाकी है। क्योंकि आप अच्छी तरह देख रहे हैं कि सेना के जो सुप्रीमो है एक दूसरे से मुलाकात कर रहे हैं, रणनीति बना रहे हैं, क्योंकि ये छोटी मोटी लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई एक ऐसे पाकिस्तान के खिलाफ है, पाकिस्तान के खिलाफ है कि उसको सबक सिखाने का जो यही अभी वक्त है, सही वक्त है, और उसको ठोस तरीके से।
घर में घुस के मारा है, घर में घुस के मारा है। कमर।
एक और बात है, चूंकि अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान आतंकवादियों को पनाह देता है, आतंकवादियों को वहां पर सींचता है और एक ऐसा मिसाइल सेट करता है। अगर हम आतंकवाद की बात करें, पूरा विश्व जानता भी है कि पाकिस्तान आतंकवादियों का नुमाइंदगी करता है। और आप देखेंगे परवेज मुशर्रफ ने भी एक बार कहा था कि हम लश्कर तैयबा के लोगों से मिलते हैं, बहुत अच्छे लोग हैं, और कश्मीर को लेकर के उन्होंने बहुत बड़े बड़े वक्तव्य दिया था एक निजी इंटरव्यू में। मेरा सवाल यह है कि अगर आतंकवादियों को या पाकिस्तान अगर पनाह देता है तो क्या आतंकवादियों को समर्थन करने वाले उस देश को नेस्तनाबूद करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए?
बिल्कुल करना चाहिए। जो भी भारत के खिलाफ जा रहा है, चाहे वो देश है या इंसान है या कोई संगठन है, उसके खिलाफ पूरी की पूरी जो है जितनी भी सख्त कार्रवाई की जा सकती है उतनी करना चाहिए। भारत माता की, भारत माता की।
और भी काफ़ी सारे लोग हैं और मैं आपसे जानना चाहूँगा किस तरीके की कार्रवाई अब किया जाए पाकिस्तान पे?
कुछ नहीं है, हिंदुस्तान ने तो कोई कार्रवाई की ही नहीं है। वो अपने ही अंदर में छुपे हुए जो आतंकवादी थे उसके ऊपर कार्रवाई की है। पाकिस्तान पे तो हमला भी नहीं किया गया है। पाकिस्तान की इतनी फटी पड़ी है। कल से ही आप सुर देख रहे होंगे लगातार वहाँ के जो वजीर आला है उनका वो शांति की बात कर रहे हैं, समझौते की बात कर रहे हैं। किससे शांति और किससे समझौता? वो जिस भाषा में समझना चाहते थे हिंदुस्तान उसी भाषा में उनको समझाने की कोशिश कर रहा है, जबकि ये युद्ध नहीं है। अभी लाइन ऑफ कंट्रोल पार कहाँ किया है हिंदुस्तान ने? मुश्किल तब होगी जिस दिन वो पार कर जाए, फिर उनको नाको चने चबा चबाना पड़ जाएगा। तो अभी तो शुरुआत है, आगाज है, और उनको इसी भाषा में समझाने की जरूरत थी।
तो इनका कहना है कि अभी तो शुरुआत है, अभी तो आगाज है, बाकी का खेल अभी बाकी है। अगला सवाल यह है कि अमर अगर अमन शांति की बात करते हैं इमरान खान, तो क्या अमन शांति की केवल वो बात करते हैं या आतंकवादी जो संगठन है उसको वो खास करके नेस्तनाबूद करने का भी काम करता है पाकिस्तान।
अमन शांति की बात करें, जितने उनके पाकिस्तान में आतंकवादी हैं हमारे भारत को दे दें तो बिल्कुल कोई लड़ाई नहीं होगी। जब तक वो, जब तक ये आतंकवादी को ये बिल्कुल अपना सपोर्ट करेंगे जब तक लड़ाई चालू रहेगी। रही बात अपनी मैं सरकार से कहना चाहता हूँ, जो हमारा पायलट अभी पाकिस्तान में है, जल्दी से जल्दी हमारे को भारत में आना चाहिए। ये हमें सरकार से मैं कहना चाहता हूँ कि जो हमारे पायलट को जो टॉर्चर कर रहे हैं, ये बता नहीं रहे, टॉर्चर ये करना बंद करें। जब तक टॉर्चर, जब तक ये सरकार से करना, जब तक हमारा ये पायलट नहीं आएगा ना, जब तक हमारी जनता को चुप नहीं होगी।
अच्छा, और एक, एक, एक ये भी सवाल है कि अगर पाकिस्तान तो शुरू से लेकर के अभी भी अगर देखा जाए तो आतंकवादियों को पनाह देता रहा है, लेकिन अगर इस पर कार्रवाई होती है तो वो अमन शांति की बात करने लगता है। उसको तो कार्रवाई अपने आतंकवादियों को करना चाहिए, आतंकवादियों पर जो है कहीं ना कहीं कार्रवाई करना चाहिए, क्यों नहीं करता है?
देखिए, एक अच्छा मौका मिला था पाकिस्तान को, क्योंकि हमारे इंडिया के जो सरकार है उनसे कहा था कि आपको वक्त दिया जा रहा है, आप सुधर जाइए। अगर वो सुधर जाते तो बीस पटल भी सबसे ज़्यादा नुकसान किसी देश को हो रहा तो वह पाकिस्तान को हो रहा है, क्योंकि पाकिस्तान को भारत ने बेनकाब कर दिया हर जगह, यूएनए तक में भी जो जो काम नहीं होना चाहिए भारत ने कर दिया। पाकिस्तान को अच्छा
वंदे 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 वंदे।
मौका था, भारत पाकिस्तान के पास मौका था, लेकिन आप देखिए इतना ढीठ देश, इतना मतलब अपने आप को, जब पाकिस्तान साथ में आना चाहिए ना, इंडिया के साथ आना चाहिए। जैसे आपके रोग कोई ठीक कर रहा है डॉक्टर, तो आप उसको शाबाशी देंगे या डॉक्टर को थप्पड़ मारेंगे? तो हिंदुस्तान जो है अभी पाकिस्तान का ही फायदा कर रहे थे। सारे जो आतंकवादी अड्डा नष्ट किया गया उसमें पाकिस्तान को चांस था कि भारत से कदम से कदम मिला के चलता और एशिया में आज दोनों का नाम होता। देखिए, भारत को कुछ नुकसान नहीं हो रहा है, जो भी नुकसान उठानी है पाकिस्तान को उठानी है। आपके चैनल के माध्यम से मैं कह रहा हूँ कि दो अभी भी वक्त है कि आप सुधर जाओ। अभी भी आप भारत के सुर में सुर मिलाकर जो आपके टेररिस्ट है, जो आपके वहाँ पर अजहर मसूद है और जो भी है उसके सरगना, उन सबको आप हवाले कर दो तो आप बच जाओगे, वरना आपका नामो निशान मिटते हुए ज़्यादा टाइम नहीं।
पाकिस्तान के साथ आप क्या कार्रवाई किया जाए, आप क्या कहना चाहेंगे?
देखो, पाकिस्तान सुधरने वाला मुल्क है नहीं। ये तो हम देखते आ रहे हैं चालीस साल के अंदर कोई ना कोई वहाँ पर वो उत्पात मचाता रहा है और वो एक तरह का गढ़ है उग्रवादियों का, जहाँ पर वो उग्रवादी निकालता है, आईएसएस निकालता है और एक सप्लाई करता है उनको ईरान इराक में सप्लाई करता है वो। अब उन्होंने एक सोच लिया था कि हमें
भारत माता की, भारत माता की, पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान भारत माता की, भारत माता की, पाकिस्तान मुर्दाबाद।
मुर्दाबाद।
पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं अपने देश के युवा, क्या कहना चाहेंगे आप देश के युवा?
देखिए जी, 1947 से लेके 14 अगस्त उन्नीस जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है तब से लेकर आज तक ये भारत पे हमला करता हुआ आया है और भारत की एक नीति रही है कि भारत ने कभी भी किसी पर आक्रमण नहीं किया। भारत ने कई समझौते भी किए, शिमला समझौता किया, ताशकंद समझौता किया, पर फिर भी पाकिस्तान जो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा, क्योंकि पाकिस्तान में जो है सेना को प्रमुख महत्व दिया जाता है। जो सेना प्रमुख थे पर, परवेज मुशर्रफ, उन्होंने भी भारत के साथ संधि की थी, फिर भी भारत अपनी हरकतों से बाज नहीं, पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आया। तो पाकिस्तान के साथ हमें टेबल पे नहीं, युद्ध में ही बात करनी चाहिए, क्योंकि और मैं पाकिस्तान हाँ जी सेवेंटी, हाँ जी, सत्तर साल से हम लोग
टेबल पे बात बहुत हो गई, मतलब आपके कहने का मतलब है कि टेबल पे बात बहुत हो गई और अमन शांति की जो नुमाइंदगी करते हैं, आखिर वो तब कहाँ थे जब पुलवामा अटैक हुआ, उसके बाद उनके छह दिन तक कोई भी स्टेटमेंट नहीं था।
पाकिस्तान का प्रधानमंत्री ने एक बार भी नहीं शोक जताया इसका, बस सिर्फ ऑन दी टेबल बात करना चाहता हूँ, ये नहीं कहा जो शहीद हुए मैं उनके लिए शोक है मुझे दुख है।
आप क्या कहना चाहेंगे?
ऑन दी टेबल तब बात करने, देखिए नहीं नहीं।
ये पाकिस्तान टेरर प्रोडक्शन देश है, ठीक है, टेरर प्रोडक्ट करता है ओनली, और कुछ नहीं हो सकता उसका। बात करके आप सत्तर साल से बात कर रहे हो, आप कितना क्या बात कर रहे हो, क्या बात करोगे? कि जितने भी प्रधानमंत्री है सारे लोगों ने बात किया, बात करके क्या फ़ायदा मिला? टेबल पे कोई फ़ायदा नहीं मिला। आप बात करते हो, सीज फायर का उल्लंघन करते हो, सारे गलत काम आप करते हो, आपसे आपके बगल वाले पड़ोसी देश भी परेशान है, अफगानिस्तान हो गए, ईरान हो गए, उधर बलूचिस्तान हो गए, सारे लोग परेशान हैं, इधर इंडिया परेशान है, सारे लोग परेशान हैं। आप कितने कितना बात करोगे?
मतलब पाकिस्तान अपनी इकोनॉमी को नहीं देखता है, अपने अंदर अपने यहाँ की गरीबी को नहीं देखता
कभी नहीं, इकोनॉमी तो उसके पास है ही नहीं, वो तो ऐसे ही भूखा नंगा है बिल्कुल, लेकिन उसके पास बस यही है कि आतंक फैलाना, और यही एक उसका मकसद है, और कुछ मकसद नहीं।
हाँ, तो
इमरान खान की तो वहाँ चलती ही नहीं है, वो तो सिर्फ एक छोटे से प्यादा हैं, वहाँ पर तो चलती सेना प्रमुख की है। और जो हमारी लड़ाई पाकिस्तान से नहीं, जो भी देश आतंकवाद को पनाह देगा उन सभी देशों से हमारी लड़ाई है। और अगर पाकिस्तान सोच रहा हो तो हमारी लड़ाई, वो पाकिस्तान जो आतंकवाद को पनाह देता है, तो हमारी लड़ाई सीधा पाकिस्तान से ही है। और अगर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान जो है आतंकवाद को पनाह देंगे तो हम ऐसे ही पाकिस्तान पर अटैक करते रहेंगे। और ये जो हमारे विंग कमांडर को उन्होंने अरेस्ट किया उसे जल्द से जल्द छोड़ दिया जाए, हमारी भारत सरकार से गुजारिश है।
अपने देश के सारे युवाओं से मैं एक शब्द में और एक लाइन में जवाब चाहूंगा कि पाकिस्तान के साथ अब क्या किया जाए।
पाकिस्तान के साथ अब बैठ के बात करके कोई समझौता नहीं होना चाहिए, और वो मानना भी नहीं है, और सीधा युद्ध, ठीक है।
इलेक्शन को रोक दो और पाकिस्तान को ठोक दो, सीधा ये काम होना चाहिए।
और भी और भी काफी सारे युवा है और भी काफी सारे लोग हैं। मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आप उस समय से सुन रहे थे, अब पाकिस्तान अपने नापाक हरकतों से बाज नहीं आ रहा, अब भारत को क्या करना चाहिए,
हाँ जी सर। भारत को कोई ठोस कार्रवाई करनी चाहिए। कुछ कार्रवाई तो सर देखो सब रात को ही हुई है, सुबह उठते हैं वो देखते हो जाते हैं।
किस तरह का ठोस कार्रवाई?
सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान का मानता पहले भी नहीं था कुछ हुआ था, मानता आज भी नहीं है कुछ हुआ, पर वो उसकी इकोनॉमी की गिरी जा रही है। आज नहीं तो कल उसको शायद इंटरनेशनल बॉर्डर पे आके पता लगेगा मैं कहाँ स्टैंड करता हूँ। अगर बात रही युद्ध की, उसको भी पता है उसके गिरवान में कितना है और कितना कर सकता है वो, तभी समझौते की बात कर रहा है।
अच्छा, एक और एक और सवाल है कि क्या पाकिस्तान विंग कमांडर अभिनंदन को वापस करेगा?
क्या लगता है आपको?
वापस करेगा वापस करेगा।
हाँ? अच्छा क्या करेगा? वापस करेगा?
करेगा।
क्या मजबूरी है कि वापस करेगा वो?
करना पड़ेगा उसको मजबूरी है उसको।
हाँ? अगर नहीं करता है तो क्या होगा? अगर वो अगर अगर वो विंग कमान्डर अभिनन्दन को वापस नहीं करता है तो उसके जवाबी कार्रवाई क्या करेगा भारत?
जवाबी कार्रवाई में उसमें वहाँ पे घुस के उनको जितने लोगों ने अरेस्ट किया है उनको मार के उनको लाना पड़ेगा और लाना ही पड़ेगा। यही एक।
क्या त्वरित कार्रवाई क्या हो पाकिस्तान के साथ अगर अभिनन्दन को जल्द से वापस नहीं करता है?
यही होना चाहिए कि जैसे किया है तो तुरंत उसको वापस करना चाहिए और वापस होंगे भी वो, ठीक है।
तो आप देख सकते हैं कनॉट प्लेस में काफी सारे लोग हैं और काफी सारे लोगों से हम सवाल कर रहे हैं कि पाकिस्तान को आखिर किस तरीके से जवाब दिया जाए और पाकिस्तान क्या त्वरित जो है विंग कमान्डर अभिनन्दन को भारत वापस करता है या नहीं करता है, यही सवाल है। क्या लगता है पाकिस्तान को किस तरह से जवाब दिया जाए?
जनेवा, मैं भारत सरकार के साथ पाकिस्तान का जनेवा एक इकरारमेंट है, उसके उस थ्रू उनको वापस करना पड़ेगा, क्योंकि जो हमारा अटैक हुआ उग्रवादी कैंप पे हुआ है, ना कि उनकी पब्लिक पे हुआ है। इसलिए सोच समझ के ये कदम उनको उठाना पड़ेगा, पर वो किसी दबाव में ये कदम।
डर है उन्हें वापस करना होगा।
जनेवा, जो जनेवा का रूल्स एंड रेगुलेशन है उसके हिसाब से ना वो वापस करेंगे ही और हमारे किसी भी सैनिक के साथ।
पाकिस्तान पाकिस्तान हिंदुस्तान हिंदुस्तान हमारी सेना हमारी सेना हमारी सेना भारत की सेना।
तो ये देख सकते हैं भारतीय सेना के समय समय पर जो है जयकारे लग रहे हैं। और अगर अपने देश की पूरी बात करें तो यहाँ का जो युवा है, अगर पूरे विश्व में भारत सबसे युवा देश है तो यहाँ का जो युवा है वो जगा हुआ है, वो कहीं ना कहीं आक्रोश में है कि पाकिस्तान को किस तरीके से जवाब दिया जाए। और रही बात पाकिस्तान की, तो यह वही पाकिस्तान है जो आतंकवादियों को पनाह देता है, आतंकवादियों को निर्मित करता है और समय-समय पर जब कोई कार्रवाई करता है भारत तो उस पर कहता है कि हम अमन शांति की बात करते हैं, आइए बेंच पर बैठ करके बात की जाए। और यह देखना होगा कि क्या जल्द से जो है विंग कमान्डर अभिनन्दन को पाकिस्तान वापस करता है या नहीं करता है, और अगर नहीं करता है तो भारत किस तरीके से पाकिस्तान को जवाब देता है। इसी तरह के तमाम सारे खबरों को देखने के लिए देखते रहे Expose India. Camera person Vedant के साथ मैं मृगेंद्र प्रताप सिंह, Expose India, नई दिल्ली।
The breaking news.
आपको कैसा
माता की।